हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो लोग भी कतर आना चाहते हैं visa on arrival पे, उन लोगों को अब कतर आने से पहले discover Qatar के वेबसाइट पे जा करके hotel booking करना होगा। जितने दिन कतर में रहेंगे उतने दिन के लिए उनको hotel book करना होगा। कैसे करना है इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। अगर आप लोग खुद से hotel book करते हैं तो आपको करीबन सौ रियाल का फ़ायदा होने वाला है। अगर आप इंडिया पाकिस्तान के किसी ट्रैवल वाले से कराते हैं तो आपको करीबन पाँच हज़ार रुपये का फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि जो लोग ऑन अराइवल वीज़े पे आते हैं उन लोगों के पास इंटरनेशनल डेबिट कार्ड या तो क्रेडिट कार्ड होता है, वो लोग खुद से बुक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूं कैसे बुक करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर ले। इससे पहले बता दें, अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले, क्योंकि आपको इस चैनल पर इस तरह के वीडियो मिलता है और आने वाले वक्त में भी मिलता रहेगा। तो चलिए आते हैं मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर।
दोस्तों आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर। हमने सर्च बार में discover Qatar लिखा है, उसके नीचे आप देखेंगे तो visa on arrival आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको visa on arrival पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने में visa on arrival का पेज खुल के आ जाएगा, जहां से आप hotel book कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप आसानी से इस पेज पे आ सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको बता दूँ तो इंडिया का दो नंबर दिया गया है एजेंट का। इसके अलावा यहाँ पर आपको पाकिस्तान का भी दो नंबर देखने को मिलता है। इसके अलावा आपको यहाँ पर एक ईरान का नंबर देखने को मिलता है। अगर आप इंडिया से बुक करना चाहते हैं या जानना चाहते हैं तो ये दो नंबर दिए गए हैं। इन दो नंबर में से किसी भी एक नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अगर आप पाकिस्तान के हैं तो इन दो नंबर में से किसी भी एक नंबर पे कॉल करके मालूमात ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर एक और नंबर नीचे दिया गया है जो कतर का नंबर है। अगर आप इंडिया से इस नंबर पे फ़ोन करेंगे तो आपका जो चार्ज है ज़्यादा लगेगा। तो बेहतर यही रहेगा आप जो वर्किंग टाइम है उस टाइम में जो नंबर दिया गया है इंडियन, उस नंबर पे आप कॉल करके मालूमात ले सकते हैं।
चलिए चेक कर लेते हैं। एक मई से लेकर के तीस मई तक अगर आप कतर में रुकते हैं तो आपको कितने देने होंगे। उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले एक मई लगाना होगा, क्योंकि एक मई हम यहाँ कतर में आएंगे। उसके बाद हम चेकआउट जो करने का डेट है हम तीस मई लगाएंगे। उसके नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आप कितने आदमी आ रहे हैं, कितने रूम लेते हैं, उस सारे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हम केवल एक रूम लगाएंगे और अकेले गेस्ट रखेंगे। उसके नीचे आपको देखने को मिल जाता है कितने एज के लोग आ रहे हैं, अट्ठारह साल से ऊपर है या तो अट्ठारह साल से नीचे है। तो यहाँ पर हमने रखा है अट्ठारह साल से ऊपर। उसके बाद आपको क्या कर देना है, सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का आपके सामने में पेज आएगा।
जहां पर आपको सबसे पहले hotel दिखाया जा रहा है, जिसका जो प्राइस अभी आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर छः हज़ार पाँच सौ पच्चीस रियाल है। उनतीस रात आप Qatar में रुकेंगे। उनतीस रात रहने पर आपको इतना प्राइस दिया जा रहा है। अगर आप और भी देखना चाहते हैं, नीचे आते हैं तो आपको और ज़्यादा प्राइस देखने को मिलेगा। चलिए देख लेते हैं रिकमेंड में क्या लिखा हुआ है। तो अगर लो प्राइस की बात कर ले तो छः हज़ार एक सौ तिरसठ रियाल आपको दिखाई जा रहा है। अगर हाई की बात कर ले तो यहाँ पर आपको दस हज़ार रियाल तक उनतीस दिन के लिए देने पड़ सकते हैं। आपको जो भी hotel लगे उसको book कर सकते हैं। यहाँ पर जो प्राइस है अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ पच्चीस रियाल है, जिसमें आपको केवल hotel मिलेगा, इसमें आपको खाना पीना कुछ भी नहीं है। अगर book करना चाहते हैं उसके लिए आपको क्या करना है, सेलेक्ट पे क्लिक करना है। जो लिखा हुआ है सेलेक्ट है, इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर hotel का कुछ पिक्चर दिखाया जाएगा, hotel कहाँ पे है ये सारे आपको डिटेल दिखाया जाएगा, आपको क्या-क्या मिलेगा ये सारे यहाँ पे दिखाया जाएगा। अगर आप इसको रिफ़ंड करना चाहते हैं तो 28 अप्रैल से पहले इसको रिफ़ंड किया जा सकता है। अगर आप इसमें ब्रेकफास्ट सब ऐड करेंगे तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। अगर आप कुछ ऐड नहीं करना चाहते हैं तो आपको कीप पे क्लिक करना है। कीप पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में फिर से एक नया पेज खुलेगा। नया पेज खुलने में हो सकता है आपको थोड़ा टाइम लगे। नया पेज खुलने के बाद आपको जो नीचे दिख रहा है यहाँ पर आपको बताया जाएगा प्राइस के बारे में, तो यहाँ पर आप प्राइस देख सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, कंटिन्यू टू बुक जो नीचे लिखा है इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने में जो पेज है बुकिंग का वो खुल के आ जाएगा, जहां पर आपको आपका जो डिटेल है वो डालना होता है। अगर आपके पास कोई वाउचर है तो उसको यहां पर ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको टाइटल डालने का ऑप्शन आता है, मिस्टर है, मिसेस है, जो भी आपका टाइटल हो डाल सकते हैं। उसके नीचे ऑप्शन आता है फर्स्ट नेम डालने का, उसके नीचे आपको लास्ट नेम डालना है। उसके बाद यहाँ पर डालने का जो ऑप्शन आ जाता है date of birth. Date of birth डालने के बाद आपको पासपोर्ट नंबर डालना है। उसके बाद आप कौन से देश से ट्रैवल करके Qatar आना चाहते हैं, उसके नीचे आपको नेशनलिटी डालने का ऑप्शन आता है, आपका ताल्लुक कौन से देश से है। उसके नीचे आपको आ जाना है। उसके नीचे आने के बाद आपका जो ऑप्शन आ जाता है कॉन्टैक्ट डिटेल डालने का, जिसमें सबसे पहले आपने जो ऊपर नाम डाला होगा वो नाम आपको यहाँ पर नीचे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ईमेल आईडी डालना है, एक मोबाइल नंबर डालना कंपलसरी है। उसके नीचे आपको जिस पे स्टार नहीं लगा हुआ है उसको भरना ज़रूरी नहीं, यहाँ पर लाइन वन में स्टार लगा हुआ इसको भरना ज़रूरी है, सिटी डालना ज़रूरी है।
कंट्री Qatar लिखा है, इसको आपको हटा करके आप जिस देश के रहने वाले हैं उसको लगाना है। आपका नेशनलिटी क्या है उसको यहाँ पे डालना है। उसके बाद जो नीचे ऑप्शन आ जाता है, जो आपको यहाँ पर दो टिक लगाना होगा, कंफर्म करना होगा। उसके बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। तो चलिए हम भर लेते हैं पूरा फॉर्म। अभी आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, पासपोर्ट नंबर हो गया, नेशनलिटी हो गया, ये सारे चीज़ हमने डाल दिया। उसके नीचे हमने कॉन्टैक्ट डिटेल में नाम हो गया, email ID, mobile number, address हो गया, सिटी हो गया। इसके बाद हम कौन से देश से रहने वाले हैं ये सारे डालने के बाद आपको क्या करना है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, दो आपको टिक लगाना होगा। एक टिक लगाने के बाद आपको पे नाउ पे क्लिक करना है। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद आप उस पेज पे आ जाते हो जहाँ से आपको पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाता है। उसके लिए यहाँ पर आपको दिखाया जाएगा आपको कितने पेमेंट करने होंगे। इसके अलावा आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलता है। एक तो Qatar में कार्ड इश्यू हुआ है, वो यहाँ पर आपको ऊपर में देखने को मिलता है। उसके नीचे आपको देखने को मिलता है इंटरनेशनल डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड। इन तीनों में से जो भी कार्ड आपके पास हो उस पर क्लिक करना है। मिसाल के तौर पे मैं यहाँ पर आपको वीज़ा कार्ड पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। उसके बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा जहाँ पर आपको कार्ड डिटेल डालना है। ये सारे फिल करने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर एक टिक लगाना है। उसके बाद कंफर्म your payment है जो ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके ईमेल आईडी पर मेल के ज़रिए से आपका जो बुकिंग का पेपर है उसको भेज दिया जाएगा पीडीएफ फाइल में। किसी भी दुकान पे जाकर के इस पीडीएफ फाइल का पेपर निकलवा सकते हैं। एहतराज़ में अप्रूवल के लिए जो पीडीएफ फाइल होगा उसको ही आपको अपलोड कर देना है। अगर आप चेक करना चाहते हैं आपका बुकिंग कंफर्म हुआ या नहीं हुआ तो उसके लिए हमने वीडियो बना रखा है। आपको वीडियो लास्ट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। दूसरे वीडियो में जानेंगे बुकिंग कैसे कैंसिल कराना है या बुकिंग को चेंज करवाना चाहते हैं, कुछ चेंजिंग करवाना चाहते हैं तो कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, दूसरे वीडियो में जानेंगे।
तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने पूरा वीडियो देखा होगा। अगर आपने पूरा वीडियो देख लिया होगा तो आप सीख गए होंगे कैसे discover Qatar के तरफ से आपको hotel book करना है, ऑन अराइवल वीज़ा पे आने के लिए कैसे hotel book करना है। इसके अलावा यहाँ पर बता दूं, अगर आप लोगों ने hotel book कर लिया है उसको अगर चेक करना चाहते हैं ये कंफर्म बुकिंग हुआ या नहीं हुआ, तो आप किसी और से बुक करवाते हैं, आप चाहते हैं ये बुकिंग कंफर्म है या नहीं ये चेक करना चाहते हैं तो कैसे चेक कर सकते हैं, इसके ऊपर हमने वीडियो बना रखा है। आपको वीडियो लास्ट में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो का आप देख करके चेक कर सकते हैं आपका बुकिंग कंफर्म हुआ या नहीं हुआ। उम्मीद करता हूं आप लोगों के लिए वीडियो फायदेमंद होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूले। अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं हम किसी और वीडियो में, जब तक अपना खूब ख्याल रखें। Thank you for watching.